Hello everyone, welcome back to our class. आज की क्लास हमारी पॉलिटी की क्लास है, जो संविधान वाला हमारा पोर्शन है वो आज हम करेंगे। उसमें बहुत सारी चीज़ें आपकी रिवाइज भी होंगी जो आपने पहले पढ़ी हुई है और कुछ चीज़ें आप उसमें नहीं पढ़ोगे। तो सबसे पहले संविधान बना, तो उससे पहले कुछ आपकी हिस्ट्री होगी कि कुछ हिस्ट्री के तहत आपका जो इतिहास के तहत आपका संविधान बना होगा। ऐसे तो उठा नहीं कि 1947 में देश आज़ाद हुआ और 1950 में हमारा संविधान बन के तैयार हो गया। उसके पीछे बहुत पुराना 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 हमारा सब कुछ चलता रहा। तो सबसे पहले कि जब भारत में पहले कंपनी का शासन था, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो यहाँ पे शासन कर रही थी। उसके बाद अठारह सौ सत्तावन के बाद अठारह सौ अट्ठावन से जो शासन है वो ब्रिटिश यानी क्राउन के अंडर में आ गया था, ब्रिटिश क्राउन के। और यहाँ पे जो विक्टोरिया थी उनको यहाँ पे रा, रानी घोषित कर दिया गया था। तो जो अंग्रेजों द्वारा यहाँ पे जो भी एक्ट या अधिनियम घोषित किए जाते थे उनकी लिस्ट यहाँ पे मेरे पास है एक, मैं जो आपको बताऊंगी क्या क्या इंपॉर्टेंट है और कौन क्वेश्चन बनता है। बाकी आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन इनमें से ही बनेगा। सबसे पहला था कि ये जो एक्ट बन रहे थे, रेगुलेटिंग एक्ट या फिर पिट्स इंडिया एक्ट वगैरह, इनका कोई सीक्वेंस नहीं था कि किसी सीक्वेंस में बन रहे हों। बस बीच के ये जो तीन हैं यहाँ पे, ये दो हैं, ये कुछ दस और बीस के अंतर, दस ईयर और बीस ईयर, बीस ईयर के अंतराल में इस तरीके से बने थे। बाकी कुछ इनका कोई सीक्वेंस नहीं था। ये तीनों थे आपके ट्वेंटी ईयर्स के सीक्वेंस में बने थे। अब आपको जो याद रखना है, सबसे पहला क्वेश्चन ध्यान रखना है कि क्वेश्चन बनता है रेगुलेटिंग एक्ट कब आया था, तो आपको ध्यान रखना है सत्रह सौ तिहत्तर। पहला क्वेश्चन है कि सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आया था और इसमें क्या इंपॉर्टेंट काम हुआ था, इसमें बना था कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी, सत्रह सौ तिहत्तर में हुई थी, 1773 में। और किस एक्ट के तहत हुई थी, रेगुलेटिंग एक्ट, ये आपको ध्यान रखना है। ये पहला क्वेश्चन बन गया है। फिर आपने बंगाल में दोहरा शासन पढ़ा था, पहले हिस्ट्री की क्लास में पढ़ा होगा। किसने चलाया था ये, क्लाइव ने बनाया था। बंगाल में दोहरा शासन शुरू किया था क्लाइव ने। और ये किस एक्ट के तहत हुआ था, पिट्स इंडिया एक्ट 1784। इसमें क्या हुआ था, दोहरा शासन का मतलब ये था कि मतलब दो टाइप के हो गया था, एक तो व्यापारिक अलग तरीके से हो रहा था जो बिजनेस हो रहा, और राजनीतिक अलग हो गया था। जो व्यापारिक को संभाल रहे थे वो थे आपके court of direction directors, and जो राजनीतिक पोर्शन को संभाल रहे थे वो थे आपके बोर्ड ऑफ कंट्रोलर। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको ये याद रखना है कि बंगाल में दोहरा शासन कब शुरू हुआ था, किस एक्ट के तहत हुआ था, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, सेवनटीन एटी फोर। अब एक और चीज़ थी कि पहले यहाँ पे चलता था कि बंगाल, ये आप हिस्ट्री में पढ़ोगे, बंगाल का गवर्नर, उसके बाद हुआ आपका बंगाल का गवर्नर जनरल, क्योंकि शुरू में जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी तो ये बंगाल वाले एरिया में इन्होंने पहले प्लासी का युद्ध जीता, फिर इन्होंने चौंसठ में आपका सत्रह सौ चौंसठ में बक्सर का युद्ध जीत दिया था। उसके बाद ये आ, बंगाल वाले एरिया को ही ज़्यादातर कंट्रोल कर रहे थे। फिर आने लगा बंगाल का गवर्नर जनरल, फिर बना बंगाल का गवर्नर जनरल था जो, वो बना आपका इंडिया का गवर्नर जनरल, और उसके बाद आया आपका वायसराय। ये ध्यान रखना आपको। उसके बाद क्या आया आपका वायसराय। ये चीज एक पोर्शन है कि पहले बंगाल का गवर्नर, फिर बंगाल का गवर्नर जनरल, फिर इंडिया का गवर्नर जनरल और फिर वायसराय। अब अभी हमने यहाँ पे दो तो हमने कर लिए हैं, दोनों इंपॉर्टेंट है। फिर आपका तीसरा और चौथा 76 का और 93 का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर आया आपका 1813, फिर ये 1813 और 1833 के ये थे आपके चार्टर एक्ट। अभी तक जो तीसरे से स्टार्ट हो गए थे 1786 से, फिर आपके चार्टर एक्ट स्टार्ट हो गए थे। ये दोनों इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या हुआ था आपका कि कंपनी जो थी ईस्ट इंडिया कंपनी, ये भारत के साथ व्यापार करती थी, तो इसका व्यापार का एकाधिकार समाप्त हो गया था, यानी कि अब भारत से व्यापार नहीं कर सकती थी। केवल दो चीज़ें बची थी कि एक तो ये चीन के साथ कर सकती थी और दूसरा था कि कुछ पूर्वी देश थे उनके साथ ये चाय का व्यापार कर सकती थी। तो क्वेश्चन ये बनता है कि 1813 में जो एकाधिकार समाप्त हुआ था वो किस चीज़ से समाप्त नहीं हुआ था, तो वो बचा था आपका चाय, ये ध्यान रखना है। या फिर आंशिक रूप से एकाधिकार कब समाप्त हुआ था, तो 1813 में, चार्टर एक्ट 1813 में। उसके बाद आया आपका 20 साल बाद 1833 का, 20 साल बाद आए 1833 वाला, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या हुआ कि जो अभी तक बिजनेस कर रही थी या व्यापार कर रही थी, इसमें ऊपर तो चाय बचा था या फिर चीन बचा था, चाय और चाय 13 तक आपका दो चीज़ें बची थी। इस वाली कंडीशन में पूरी चीज़ें ख़त्म हो गई, यानी कि ना अब चाय रहेगा ना चीन रहेगा 1833 में। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि व्यापारिक अधिकार पूर्णतः कब समाप्त हुआ, तो वो हुआ था आपका 1833 में, याद रखना आपको। फिर है आपका कि मैंने अभी आपको बताया कि बंगाल का पहले गवर्नर जनरल होता था, इस वो भारत का गवर्नर जनरल कहलाया जाने लगा कब से, 1833 से। कब से कहलाया जाने लगा, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन एआरओ में भी आया था, आ, शायद यही वाला आया था कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, I think यही था या फिर वायसराय था, इन इन दोनों में से एक क्वेश्चन पूछा गया था, कैनिंग का भी हो सकता है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो इन इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। फिर आया आपका 1853 में ये इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर अठारह सौ अट्ठावन में, फिर यहाँ पे देखिए आपके पाँच साल के गैप में आने लगे। अभी तक आपका बीस बीस था, फिर यहाँ पे दो आए हैं ये पाँच साल के। तो अठारह सौ अट्ठावन का क्यों इम्पोर्टेंट है? इसलिए इम्पोर्टेंट है, सॉरी एटीन एटी सेवन का, एटीन एटी एट का। अठारह सौ सत्तावन में हुई थी आपकी क्रांति, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, क्रांति हुई थी। तो उसके बाद क्या हुआ कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसके हाथ से सारा यहाँ पे से छिन गया और ब्रिटिश क्राउन यहाँ पे आ गया, यानी कि अब जो सत्ता चलने लगी वो क्राउन के अंडर में चलने लगी। और जो महारानी विक्टोरिया थी इनको यहाँ की महारानी घोषित कर दिया गया। और एक क्वेश्चन बनता है कि सचिव का पद कब सृजित किया गया? तो सचिव का पद सृजित किया गया आपका अठारह सौ अट्ठावन में। आपके जितने जितने क्वेश्चन जो आए हुए हैं वो मैं सारे यहाँ पे आपके क्लियर करते हुए जा रही हूँ। फिर है आपका कि भारतीय प्रति परिषद अधिनियम 1861, 92 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एक तो नाइनटीन उन्नीस सौ नौ का, 1909 का और 1919 का, 10 साल में जो आए हैं। और इनके स्पेशल नाम भी थे। पहले वाले का नाम है आपका मार्ले मिंटो सुधार। मार्ले मिंटो सुधार क्यों है? क्योंकि उस टाइम पे जो वायसराय चल रहा था उसका नाम था आपका मार्ले मिंटो। और 1906 में आपका, यहीं पे मैं आपको बता दूं कि मुस्लिम लीग बन चुकी थी। अब मुस्लिम लीग के बाद क्या हुआ कि मुस्लिम लोग अपने लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र मानने लगे कि हम अलग से अपना इलेक्शन कराएंगे, अपना अलग वोटिंग होगी हमारी, वो सब उनका चलने लगा। तो इसी में क्या करा कि 1909 में इसका आया पृथक निर्वाचन प्रणाली। पृथक निर्वाचन प्रणाली से क्या मतलब है कि मुस्लिम लोग थे, जो मुस्लिम समुदाय था, इनके लिए अलग प्रतिनिधित्व होगा। अब ये क्वेश्चन क्या बनेगा कि पृथक निर्वाचन प्रणाली किस एक्ट के तहत हुई, या तो उसमें मार्ले मिंटो होगा या फिर उसमें 1909 होगा, दो ऑप्शन होंगे। तो आपको दोनों ध्यान रखना है, इसका नाम भी ध्यान रखना है और 1909 भी ध्यान रखना है। या फिर क्वेश्चन बनता है कि सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, सांप्रदायिक का मतलब यही हो गया कि हिंदू मुस्लिम से है। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व कब हुआ था, कब बना था? तो 1909 में, किस एक्ट के तहत? मार्ले मिंटो एक्ट के तहत, ठीक है। उसके बाद अगला आता है आपका 1919 वाला, भारतीय शासन अधिनियम 1919। इसका नाम था मांटेग्यू चेम्सफोर्ड। चेम्सफोर्ड क्यों नाम था? उस टाइम का वायसराय था, उसके नाम से ये मांटेग्यू चेम्सफोर्ड इसका नाम पड़ा। इसने क्या करा था, अगर क्वेश्चन बनता है प्रांत में दोहरा शासन किसने करा था, अभी आपने जो ऊपर पढ़ा था उसको क्लियर करते हुए चलिए, वो था केवल बंगाल में दोहरा शासन। यहाँ पे है कि प्रांत में दोहरा शासन किसने शुरू किया था, तो ये शुरू किया था 1919 के एक्ट ने, मान चेम्सफोर्ड के सुधार ने। और ख़त्म किसने किया था, या फिर इसको केंद्र में दोहरा यहाँ पे केंद्र में ये अलग है, ये चीज़ अलग है कि प्रांत में दोहरा शासन खत्म किसने किया है, तो इसके अगले वाले ने 1935 वाले एक्ट ने इसे ख़त्म कर दिया था। यहाँ पे अगर केंद्र में द्विसदनात्मक शासन से मतलब है कि प्रांत में इसका दोहरा शासन शुरू हो गया था। एक तो राज्य परिषद बनी थी और केंद्रीय विधानसभा बनी थी। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब हुआ था, तो ये हुआ था आपका 1919 में। ऐसा समझ लीजिए कि 19 साल में महिलाएं वोट देने लगी थी, तो ये आपको ध्यान आ गया कि 1919 में इनको वोट देने का अधिकार मिला था। उसके बाद है, ये भी इम्पॉर्टेंट है, भारत सरकार अधिनियम 1935, जो भारतीय संविधान बना है, बहुत सारी चीज़ें इसी अधिनियम से, इसी एक्ट से, अधिनियम मीन्स होता है आपका एक्ट, इसी एक्ट से ली गई हैं। इसमें थी आपकी 451 धाराएं, 451 धाराएं। अब दो क्वेश्चन बन गए, एक बनता है प्रांत में दोहरा शासन, ये बना है आपका 19 के हिसाब से, और अगर बनता है केंद्र में दोहरा शासन, तो केंद्र में दोहरा शासन किसके हिसाब से हुआ था, 1935 में। आपको प्रांत और केंद्र दो शब्द ध्यान रखने हैं। और प्रांतीय स्वायत्तता यानी प्रांतों की स्वतंत्रता, ये दोहरा शासन इसने ख़त्म किया था और ये शुरू हो गया था, मैंने अभी आपको बता दिया था ऊपर। फिर तीसरा इसमें हुआ था कि संघीय न्यायालय की व्यवस्था इसी अधिनियम के तहत हुई थी। तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपके सब इसमें कवर हो चुके हैं, तो आपको इससे अलावा कुछ ज़्यादा इधर उधर करने की ज़रूरत नहीं है। यही सारे क्वेश्चन हैं जो लास्ट ईयर में आए हैं, वो मैंने सारे इसमें पुट कर लिए हैं। फिर देखिए अब आपका जो एक्ट थे ये तो हो गया, इसके बाद बना भारतीय संविधान, भारतीय संविधान सभा। इसी सभा के द्वारा भारतीय संविधान स्वीकार किया गया। जो हमारा संविधान है वो भारतीय संविधान सभा के ही द्वारा स्वीकार किया गया। अब भारतीय संविधान सभा की मांग कब से शुरू हो गई थी? एकदम से, फिर से मैंने बोला एकदम से तो उठ के कोई चीज़ आई नहीं होगी। तो कांग्रेस का फैजपुर अधिवेशन हुआ था, ये क्वेश्चन बना है लास्ट ईयर में, इसलिए मैंने यहाँ पे पुट किया है। 1936 में इसकी मांग वहाँ पे शुरू हो गई थी, वहाँ पे इसकी मांग रखी गई कि थी कि भारतीय संविधान सभा से कुछ सभा हमें कमेटी बनानी चाहिए जिससे कि हम उसका हमारा अपना कॉन्स्टिट्यूशन तैयार कर सकें। और इसका आधार क्या था, किस बेस पे बना था, ये बना था आपका कैबिनेट मिशन प्लान के हिसाब से। अगर क्वेश्चन बने कि भारतीय संविधान सभा का आधार क्या था तो कैबिनेट मिशन प्लान। और गठन कब हुआ था, गठन हुआ था आपका जुलाई 1946 में। तीन क्वेश्चन आपके बन चुके हैं। सदस्य कितने थे, तो सदस्य थे आपके 389। ये भी क्वेश्चन बना हुआ है कि भारतीय संविधान सभा के भारतीय संविधान सभा में सदस्य कितने थे? 389, जिसमें से आधे से ज़्यादा सब, आधे से ज़्यादा क्या मोस्टली कितने थे? ब्रिटिशर्स ही थे, दो सौ बयानवे ब्रिटिशर्स थे। और यहाँ जो इंडिया को जो मिली थी केवल 93 मिली थी, जिसमें कि देशी रियासतें थी यहाँ पे बहुत सारी, उनके प्रतिनिधित्व थे। और चार थे आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधि, रिप्रेजेंटेटिव। उसके बाद इसका एक चुनाव हुआ था, चुनाव हुआ था आपका 1946 में। वो सारी ये जो घटना चल रही है अभी देख रहे हो आप 1946 की ही चल रही है। और ये कब से शुरू हो गया था ये सब चलना, कि जब से हमारा देश आज़ाद हुआ था, पूर्ण स्वतंत्रता मिली थी, उससे पहले से ही हमारा संविधान का जो प्रोसीजर है वो सब शुरू हो चुका है, एक साल पहले से ही। बल्कि इससे पहले 1942 में क्रिप्स मिशन आया था, वहीं से ही आपका क्रिप्स मिशन भी आपको ध्यान रखना है कि क्रिप्स मिशन कब आया था, 1942 में, वहाँ से आपका सब कुछ शुरू हो गया था। अब उसके बाद चुनाव हमने देख लिया कि 1946 में हुए। प्रथम बैठक हुई थी, ये हुई थी आपकी 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में। और इसके जो प्रेसिडेंट बनाए थे, अध्यक्ष बनाए थे, वो बने थे हमारे अस्थायी, परमानेंट नहीं थे वो, टेम्पररी अध्यक्ष बनाए थे सच्चिदानंद सिन्हा। ये सबसे बुजुर्ग थे, तो सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष, अब सच्चिदानंद भगवान को भी बोलते हैं, तो आप ऐसे कर लो कि सबसे बड़े थे तो उनको अध्यक्ष बना दिया गया शुरू में, भगवान सबसे बड़े हैं तो उनको अध्यक्ष बना गया, बना दिया गया। और मीटिंग कहाँ हुई है आपकी? दिल्ली में, फर्स्ट सिटिंग जो हुई है, फर्स्ट बैठक हुई है। और इस जो संविधान सभा थी इसमें क्या हुआ था, मुस्लिम लीग ने इसका बहिष्कार किया था, वो अपनी पाकिस्तान की मांग पे अड़े हुए थे, उनको कोई मतलब नहीं था हमारा संविधान बने, हिंदुस्तान का बने ना बने, उनकी, उन्होंने इसका बहिष्कार किया, वो पाकिस्तान की मांग पे अड़े हुए थे। और दूसरा था जो यहाँ पे क्या था कि इसके बाद वोटिंग भी हुई थी, मैंने आपकी आपको दिखाया कि 1946 में आपकी क्या हुई है, चुनाव भी हुए हैं। वो चुनाव किस आधार पे हुए थे, जैसे अभी भी जनसंख्या के आधार पे आपके लोकसभा विधानसभा ऐसे नहीं बना दिए जाते, एरिया बनाए जाते हैं, वैसे ही 10 लाख व्यक्ति के आधार पे कोई क्षेत्र बना दिया गया, ऐसे ही 10 लाख इसका जनसंख्या अनुपात था, आधार था। और जो सर्वाधिक जो प्रतिनिधित्व किया था वो संयुक्त प्रांत ने किया था, मतलब यहाँ से सबसे ज़्यादा जीत के आए थे संयुक्त प्रांत से। जैसे कि अभी भी आप देखते हो कि यूपी, यूपी वाला एरिया है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा आपके लोकसभा की सीटें हैं, तो संयुक्त प्रांत वाला एरिया उस टाइम यूपी वाला एरिया था, ये ज़्यादा बड़ा एरिया था, ये संयुक्त प्रांत में आता था, तो इसने सबसे ज़्यादा प्रतिनिधित्व किया था। और एक और फैक्ट है कि हैदराबाद था, हैदराबाद इसमें शामिल नहीं हुआ था। हैदराबाद एक रिया, रि, जो थी रियासत थी। आपने देखा था कि जब सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, तीन रियासतें हैं, अभी आगे आपको बताऊंगी, वो शामिल नहीं होना चाह रही थी भारत में, तो हैदराबाद भी उनमें से एक थी और ये संविधान सभा के चुनाव में भी शामिल नहीं हुई थी। फिर अभी देखा 9 दिसंबर को तो पहली बैठक हो चुकी है, फिर हुई 11 दिसंबर को दूसरी बैठक और इसमें बनाए गए स्थायी अध्यक्ष यानी कि परमानेंट जो प्रेसिडेंट था वो इसमें बना और ये बने थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे, क्वेश्चन बनेगा कि संविधान सभा के अध्यक्ष या प्रेसिडेंट कौन थे, तो ये थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और अगर पूछा जाए कि अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, टेम्पररी प्रेसिडेंट कौन थे, तो सच्चिदानंद सिन्हा। ये क्वेश्चन आपके दो यहाँ पे से हो चुके हैं। फिर है कि वाइस प्रेसिडेंट उपाध्यक्ष कौन थे, तो एच सी मुखर्जी इसके वाइस प्रेसिडेंट थे। संवैधानिक सलाहकार B N Rao, B N Rao का हमारे जो संविधान बनाने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, ये बहुत, इसलिए इनका ये जो था ये संवैधानिक सलाहकार थे। फिर बनी थी प्रारूप समिति। प्रारूप समिति से था कि इसको पहले तो किसने सोचा कि ये बननी चाहिए, ये बन जो इसका दिया गया था, ये दिया था हमारा जवाहरलाल नेहरू जी ने कि ऐसी कोई समिति बननी चाहिए। और इसके अध्यक्ष कौन थे प्रारूप समिति के, ये थे भीमराव अंबेडकर। प्रारूप से मतलब है हमारा ड्राफ्ट, ड्राफ्ट की जो समिति बनी थी वो बनी थी भीमराव अंबेडकर जी के, उसके अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर, लेकिन बोला किसने था कि ये बननी चाहिए, जवाहरलाल नेहरू जी ने। फिर संचालन समिति थी, इसके थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और संघ संविधान समिति और संघ शक्ति समिति, इन दोनों के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। अब देख लीजिए जहाँ पे भी संघ आ रहा है, दो चीज़ें तो आपको यहीं पे आगे, उसके हैं जवाहरलाल नेहरू, प्रारूप के हैं आपके अंबेडकर जी। ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, अंबेडकर जी। पहले बहुत पूछा जाता था, अब जनरली कम पूछते हैं इसको। फिर है आपकी संचालन समिति, लास्ट में बच रहा केवल एक है जिसको याद रखना है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब जो अब फिर से है कि मैंने पहले ही बताया भारतीय संविधान अपनाया गया, किसके अपना, किसके द्वारा, संविधान सभा के द्वारा। और इसका प्रस्ताव कब दिया गया था, प्रस्ताव दिया गया था आपका जनवरी ट्वेंटी, बाईस जनवरी 1947 में। अभी तक की जो घटनाएं हैं 1946 से चल रही है, एक तो 9 दिसंबर को पहली बैठक हुई है, 11 दिसंबर को दूसरी हुई है, 1946 में चुनाव भी हुए हैं, फिर आगे आपके 1947 की प्रोसीजर शुरू ही हुआ है। देखिए जनवरी 22 को इन्होंने क्या दिया, प्रस्ताव दिया, और 22 जुलाई 1947 को इन्होंने जो हमारा भारतीय ध्वज है तिरंगा, जिसमें तीन रंग है, उसको अपनाया गया था। तो एक क्वेश्चन ये भी है इंपॉर्टेंट कि भारतीय ध्वज को कब अपनाया गया था संविधान सभा द्वारा? 22 जुलाई 1947 में। और जो प्रथम वाचन हुआ था संविधान सभा का, ये हुआ था 4 नवंबर से 9 नवंबर 1948 को। फिर द्वितीय हुआ था 11 नवंबर से, फिर ये उन्नीस सौ उनपचास तक चला गया था। और तीसरा हुआ था 14 नवंबर से 26 नवंबर। ये डेट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट 26 नवंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, इसी दिन हमारा संविधान स्वीकृत किया गया था। दो क्वेश्चन, दो चीज़ें बनती हैं कि संविधान स्वीकृत कब किया गया था, स्वीकार कब किया गया था। तो ये गया गया था आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को, 1949 को। और संविधान लागू कब किया गया था? तो लागू किया गया था आपका 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950 को, जिसके 26 जनवरी को हम अपना रिपब्लिक डे भी मनाते हैं, गणतंत्र दिवस भी मनाते हैं। बस आपको 26 से 26 तो याद रहेगा, आपको नवंबर ध्यान रखना है कि 26 नवंबर को आपका ये स्वीकार किया गया था। उसके बाद है कि इसको बनने, हमारे जो संविधान है इसको बनने में कितना समय लगा था, तो दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन लगे थे, चौंसठ लाख का खर्च आया था। और उस टाइम जो अनुच्छेद थे टोटल वो कितने थे आपके, 390 आर्टिकल। जब हमारा संविधान बन के तैयार हुआ था उसमें 390 आर्टिकल थे और अट्ठा आठ अनुसूचियां थी, जबकि अब कितनी है, 12 शेड्यूल्स हैं। ये शेड्यूल से क्वेश्चन हर एग्जाम में बनता ही बनता है, आपको 12 शेड्यूल्स अच्छे से याद रखनी है अपनी। बाकी ये जो कहानी चल रही है इसको एक कहानी की तरह याद करते हुए चलिए कि 1946 में ऐसा ऐसा हुआ, फिर आई 1947, फिर तीन मीटिंग्स, पहले तो दो मीटिंग हुई, फिर तीन वाचन हुए उनके, क्या क्या हुआ उसमें। फिर उन्नीस सौ उनपचास का टाइम है जो मेन टाइम है 26 नवंबर, और उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचास में तो हमारा संविधान लागू हो गया था। ये सारी चीज़ें हो गई। अब आती है संविधान की प्रस्तावना। प्रस्तावना मीन्स आपका प्रियम्बल। प्रियम्बल से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं आपको सारे बता दूंगी। तो प्रियम्बल हमारी स्टार्ट होती है कि हम भारत के लोग वटेवर ऐसे आगे चलती है, तो ये आपको ध्यान नहीं रखना है। इसमें से जो भारत शब्द है वो आपको ध्यान रखना है कि प्रस्तावना में किस शब्द का उपयोग किया गया है। तो इंग्लिश में ये इंडिया वर्ड यूज़ होता है और हिंदी में भारत। बाकी हिंदुस्तान वगैरह कुछ भी प्रस्तावना में हमारे नहीं है, भारत शब्द है और इंडिया शब्द है। और जो भीमराव अंबेडकर थे इन्होंने क्या कहा था, संविधान की आत्मा किसको कहा था, तो वो संविधान की आत्मा प्रस्तावना को कहा था। अब क्वेश्चन दो तरीके से बन सकता है कि अ, संविधान की आत्मा किसको कहा गया है, प्रियम्बल को कहा गया है, किसके द्वारा कहा गया है, भीमराव अंबेडकर के, बी आर अंबेडकर के द्वारा। शुरू कहाँ से होती है, हम भारत के लोग, यहाँ से शुरू होती है। और इन्होंने इसे पवित्र दस्तावेज भी कहा है। पवित्र दस्तावेज किसने कहा है? बी आर अंबेडकर ने। और एक और चीज़, उद्देशिका भी वही होती है जो प्रस्तावना होती है। इसका दूसरा नाम क्या है? उद्देशिका। अब जो ये प्रस्तावना है ये संविधान का ही भाग है। ऐसी धारणा किस केस किस केस में प्रस्तुत की थी? कई केस लड़े जाते हैं, जैसे केशवानंद भारती हो गया, बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो उनका आप आप भी संविधान में जिक्र पढ़ोगे और आपको समझ में आएगा। तो किस में ये धारणा प्रस्तुत की थी? तो ये धारणा प्रस्तुत हुई थी आपकी Mumbai versus Union of India. ये पहला केस था जिसने दिमाग में डाला कि जो प्रस्तावना है ये संविधान का ही भाग है। उसके बाद क्या है कि सर्वोच्च जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है इसने कब स्वीकार किया कि प्रियम्बल संविधान का भाग है? तो इसने केशवानंद भारती विवाद में स्वीकार किया था। एक और है आपका गोलकनाथ, वो आपको मैं बाद में बताऊंगी जब उससे रिलेटेड बात आएगी। ये दो इंपॉर्टेंट है, केशवानंद भारती और गोलकनाथ, जिसका बहुत बार जिक्र हमारे संविधान वाले चैप्टर में होता है। फिर है कि भारत क्या क्या है, तो भारत आपके पास ऐसा क्वेश्चन बना है कि ऑप्शन दिए जाएंगे, प्रभुत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या अलग अलग, तो इनमें से कौन सी जो चीज़ है वो भारत के लिए सुटेबल है। तो आपको ध्यान रखना ये चीज़ें, प्रभुत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणराज्य, ये भारत की विशेषता भी है। प्रभुत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, प्रजातांत्रिक गणराज्य। ये फिर से वही शुरू यहाँ से हुआ है, हम भारत के लोग। अब क्वेश्चन है कि प्रभुत्ता संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य भारत कब बना? तो ये बना था आपका 1950 में, जब हमारा संविधान लागू हो गया था 1950 में प्रभुत्ता संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना था। और जो प्रियम्बल है उसमें संशोधन यानी अमेंडमेंट कितनी बार हुआ है? तो एक बार हुआ है आपका 1976 में, 1976 में एक बार हुआ है। ये बयालीसवां संशोधन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत, बयालीस और चवालीस, ये जब अमेंडमेंट वाला मैं आपको दूंगी उसमें बताऊंगी। तो बयालीसवां संशोधन अधिनियम 1976, इसमें क्या हुआ था, नए शब्द जोड़े गए थे, तीन नए शब्द, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। ये तीनों नए शब्द आपको ध्यान रखने हैं क्योंकि ये ऑप्शन में पूछे जाते हैं, इनमें से कौन सा नया शब्द 1976 के संशोधन में जोड़ा गया था, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। उसके बाद है कि जो सर्वोच्च सत्ता किसके हाथ में होती है, जनता के हाथ में। ये हमारे प्रियम्बल के ही अनुसार बोला गया है कि जनता के हाथ में सर्वोच्च सत्ता होती है। फिर है भारतीय संविधान की विशेषताएं।
तो अगर क्वेश्चन बने सबसे बड़ा लिखित संविधान, सबसे बड़ा संविधान किसका है? भारत का। सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका है? भारत का। सर्वाधिक व्यापक संविधान किसका है? भारत का। तीनों भारत के संविधान की विशेषता है। भारतीय संविधान की ये भी है कि राज्यों का संघ है, बहुत सारे राज्यों का एक संघ बना हुआ है। और सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ा था, मैंने पहले ही बताया था 1935 का जो अधिनियम था उसका बहुत प्रभाव पड़ा था, उससे बहुत सारी चीज़ें हमारे संविधान में ली गई थी। और जो भारतीय शासन व्यवस्था है ये कहाँ से ली गई है? ब्रिटिश संसदात्मक प्रणाली के तहत यहाँ पे ली गई है। और अगर क्वेश्चन बने भारतीय संविधान व्यवस्था में सर्वोच्च कौन है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में, तो संविधान को सर्वोच्च माना गया है। संविधान का अभिभावक किसे माना गया है? तो हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है यही हमारे संविधान का पेरेंट है, संविधान का अभिभावक है, सर्वो सर्वोच्च न्यायालय। वयस्क मताधिकार, हमें मत देने का अधिकार कब प्राप्त होता है? 18 वर्ष में। लेकिन 1999 में मैंने बोला था महिलाओं को मिला था, यानी 19 साल में महिलाओं को मिला था, आपको ऐसे ध्यान रखना है। और जो लिखित संविधान है वो सबसे पहले किसने शुरू किया था? लिख संविधान को लिखना, वो लिख लिखना शुरू किया था फ्रांस ने, और वहीं से ही हमने लिखित संविधान की अवधारणा को अपनाया है। एक और चीज़ है कि अध्या आ, आ, जो अध्यक्ष वाला शासन सर्वप्रथम किसने शुरू किया था? प्रेसिडेंट वाला, तो ये लिया है आपने सबसे पहले यूएसए ने, और यहीं से हमने इसको आ, यहीं से इसने यूएसए ने सबसे पहले से अपनाया था। फिर है कि लोकतंत्र का आदर्श किसको माना गया है? प्रियम्बल को, प्रस्तावना को लोकतंत्र का आदर्श माना गया है। अब बने संघ और उसके राज्य। भारत का जो था, भारत बना 1900, मतलब आज़ाद हुआ 1947 में, उसके बाद 1950 में हमारा संविधान लागू हो गया। इतनी कहानी हमने अभी तक पढ़ ली। फिर हमने अपनी प्रस्तावना भी लिख ली, प्रियम्बल। शुरू में हर जब आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हो तो सबसे पहले उसकी प्रियम्बल ही होती है, तो संविधान की प्रियम्बल भी हमने पढ़ ली। फिर उसकी कुछ जो हम पढ़ रहे हैं उसकी कुछ विशेषताएं होंगी, वो भी हमने उसकी पढ़ ली हैं। अब जैसे कुछ राज्य तो यहाँ पे पहले से थे और कुछ राज्य भाषाई आधार पर बनने लगे, जैसे उत्तराखंड भी है तो ये भी एक हिमालय राज्य के रूप में नया बना। ऐसे ही नए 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 राज्य बनते रहे। तो सबसे पहले जो बना था 1953 में आंध्र प्रदेश बना था। ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट। और किससे अलग होके बना था? मद्रास से। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि सबसे पहले भाषाई आधार पर कौन सा राज्य बना था? आंध्र प्रदेश। ए से आता है, सबसे पहले यही बना था।
ये आपका ध्यान रखने के। अब एक क्वेश्चन है कि भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है। जो नया राज्य बनता है, ये क्वेश्चन भी बनता है कि नए राज्य बनाने का अधिकार किसको है? केवल भारतीय संसद को है। भारतीय संसद में कौन कौन सी चीज़ें आती है? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लोकसभा और राज्यसभा में अधिनियम, वो जो बिल है वो पास होना चाहिए और उसमें राष्ट्रपति के साइन होने चाहिए। तो ये आर्टिकल टू के तहत आपका बनता है। फिर है कि राज्य का जो नाम है वो भी केवल संसद में ही चेंज हो सकता है। जैसे हमारा पहले उत्तरांचल था और अब हमारा राज्य का नाम क्या हो गया है? उत्तराखंड हो गया है। अब जो तीन रजवाड़े थे, तीन रियासतें थी, वो भारत में शामिल नहीं होना चाहती थी, लेकिन इनको केवल शामिल होने का जो श्रेय, इनको जो शामिल करवाया वो किसने करवाया? हमारे जो वल्लभ भाई पटेल जी थे, उन्होंने ही पाँच सौ बावन रजवाड़े थे, उनको शामिल करने का श्रेय उनको जाता है। इनमें से 549 तो इजीली हो गई थी, 549 आपने टिहरी का भी देखा था किस तरीके से टिहरी रियासत का भारत में विलय हुआ था। 549 तो हो गई थी, लेकिन जो तीन थे जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर, ये नहीं होना चाह रहे थे। तो इससे क्वेश्चन बनता है कि निम्न में से कौन सी थी जो शामिल नहीं होना चाह रही थी, तो जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर हो गया है। फिर से यही कि भाषाई आधार पर प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश बना है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन 1956 में हुआ था। पुनर्गठन कब हुआ था? 1956 में। और 1956 तक ही भारत में 14 राज्य थे और 6 केंद्र, केंद्र शासित यानी प्रदेश थे, यानी यूनियन टेरिटरीज कितनी थी? 6 थी और 14 आपके स्टेट थे उस टाइम पे। उसके बाद धीरे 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 आपके राज्य बनते रहे। अब वो जो राज्य किस हिसाब से बने वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहला आपका उन्नीस सौ तिरपन में तो आपका आंध्र प्रदेश बन गया है मद्रास से अलग होके। फिर आपका 1960 में, अब यहाँ पे आप एक वो देखोगे कि तीन तीन ईयर के गैप में बन रहा है। बस यहाँ पे ये इकहत्तर और बहत्तर ध्यान रखना है, फिर से तीन ईयर का है, 60 है, 63 है, 66 है, फिर आपका 4 ईयर है और 5 ईयर, ऐसा ध्यान रखते हैं यहाँ से 4 और 5 है, या फिर इकहत्तर और बहत्तर आप ध्यान रख लीजिए। फिर आपका फिर से 3 है और फिर ये दो अलग हैं, 87 87 दोनों हैं। तो 60 में आपका बना था, कई बारी क्वेश्चन बनता है, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सिक्किम का बनता है कि सिक्किम कब राज्य बना था 1975 में। 1960 में बना था आपका महाराष्ट्र और गुजरात। उस टाइम एक बम्बई राज्य था, बम्बई अपना राज्य था। इसमें क्या हुआ, गुजरातियों और मराठियों के बीच लड़ाइयाँ होने लगी तो दोनों के लिए अलग राज्य बना। नीचे वाला आपका महाराष्ट्र और ऊपर वाला आपका गुजरात। तो 60 में बन गया गुजरात। फिर 3 साल का गैप है, 63 में बना आपका नागालैंड, ये असम से कट के बना। फिर 3 साल का गैप है, 66 में बना आपका हरियाणा पंजाब से। फिर मैंने बोला आप 4 और 5 साल कर लीजिए।
तीन बार तो तीन साल का गैप है, फिर है आपका चार और इसके बाद पाँच साल का गैप, यानी कि इसमें से ही सॉरी पाँच और छः साल का, सिक्सटी सिक्स और सेवन, यहाँ पे फिर हो गया आपका, यहाँ तीन तक तो तीन साल का था, फिर है आपका पाँच और छः प्लस फाइव और प्लस सिक्स, तो सेवेंटी वन में बना आपका हिमाचल प्रदेश और सेवेंटी टू में तीन राज्य बने थे, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय। ज़्यादातर जो आज तक एग्जाम में पूछा हुआ है, एक तो आ, सिक्किम का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा है और हरियाणा का। फिर है आपका कि इस एटी सेवन में यहाँ पे मिज़ोरम और अरुणाचल प्रदेश भी बने हैं और गोवा भी आपका ट्वेंटी फाइव पच्चीसवां राज्य बन चुका था। हमसे पहले पच्चीस राज्य थे उत्तराखंड बनने से पहले। फिर दो हज़ार में आपको पता है तीन नए राज्य बने थे, एक तो हमारा बना था उत्तराखंड, फिर छत्तीसगढ़ भी बना था और झारखंड भी। अब इसमें क्या होता है, क्योंकि हम उत्तराखंड का पेपर दे रहे हैं तो उत्तराखंड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि निम्न में से इनका क्रम बताइए कि पहले छत्तीसगढ़ बना या फिर उत्तराखंड बना। तो एक तारीख को बना छत्तीसगढ़, फिर नौ को तो हमारा बना ही हमें पता है, और फिर बना पंद्रह को झारखंड। तो ये आपको ध्यान रखना कि पहले छत्तीसगढ़ बना, फिर उत्तराखंड बना और फिर बना हमारा झारखंड। एक, नौ और पंद्रह। अब है हमारा नागरिकता कि नेशनैलिटी हमें कैसे मिलती है, इससे रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है भी हैं। तो जो भारतीय संविधान है वहाँ पे हमारी सिंगल सिटीजनशिप या सिटीजनशिप जो है एकल नागरिकता का प्राविधान है। और डुअल कहाँ पे है आपकी? यूएसए में। संयुक्त राज्य अमेरिका में कौन सी है? दोहरी नागरिकता। तो आपको ध्यान रखना है कि हमारी कौन सी है, एकल है। दोहरी का अगर क्वेश्चन बनता है तो दोहरी से रिलेटेड कौन सा है? केवल आपका यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। अब ये जो है कि नागरिकता को हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं और कैसे खो सकते हैं, इसके विषय में कब चर्चा हुई थी, सबसे विशेष चर्चा हुई थी, ये आपकी उन्नीस सौ पचपन का नागरिकता कानून है, उसमें इसकी चर्चा हुई थी। और वैसे फिर से मैंने आपको बताया कि अगर किसी को नागरिकता देनी है या उससे छीननी है तो संसद द्वारा अनुमोदित होने के बाद उस पर हस्ताक्षर किसके होते हैं? राष्ट्रपति के। या तो आपको पता ही कि फाइनल हस्ताक्षर आपके राष्ट्रपति के ही होते हैं। और हमारी एकल नागरिकता कहाँ से ली है हमने? इंग्लैंड से। और दोहरी नागरिकता कहाँ पे है? यूएसए में। और एक क्वेश्चन है कि कितने वर्षों तक बाहर रहने पर नागरिकता खत्म हो जाती है? सात वर्षों तक। लेकिन इसकी कुछ कंडीशन है, अगर कोई स्टडी कर रहा है बाहर तो ख़त्म नहीं होगी, या फिर भारतीय गवर्नमेंट जॉब के उसमें वो बाहर गया है तो भी उसकी नागरिकता ख़त्म नहीं होती है। तो आपको ध्यान रखना है। पर क्वेश्चन अगर बनता है कि कितने वर्षों तक बाहर रहने पर नागरिकता ख़त्म होती है, सात वर्षों तक। ये सारे जो पॉइंट्स हैं ये लास्ट ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे ये सारी चीज़ें ली हैं। तो आज आपके बहुत सारे छोटे-छोटे टॉपिक्स ख़त्म हो गए हैं। अब हम अगली क्लास में अपना जो भी बाकी चीज़ें बची हुई हैं, ताकि आपका जो पॉलिटी वाला पोर्शन है वो भी फटाफट से ख़त्म हो जाए। बाकी कुछ चीज़ें आपको सर ने शॉर्ट ट्रिक से, जो चीज़ें शॉर्ट ट्रिक से हो सकती थी वो सारी हो गई हैं। अब कुछ आपको स्टोरी बना के ही याद करनी पड़ेंगी, तो वो चीज़ें आपकी स्टोरी बना के, और कुछ आपको क्वेश्चन एज it is याद करने पड़ेंगे, वो क्वेश्चन यहाँ पे आ गए हैं। तो अब मिलेंगे हम अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।